हेलो एवरीवन, आज हम लोग देखने वाले 20 basic englishverbs को। तो पहला वर्ड है हमारा अबैंडन। अबैंडन, अबैंडन का मतलब होता है त्यागना। सेकेंड वर्ड है हमारा अबॉलिश। अबॉलिश, अबॉलिश का मतलब होता है समाप्त करना या रद्द करना। अब अब्सॉर्ब, अब्सॉर्ब, अब्सॉर्ब का मतलब होता है सोख लेना। अगला वर्ड है अब्यूज़। अब्यूज़ का मतलब होता है गाली देना। अगला वर्ड है एक्सेप्ट। एक्सेप्ट का मतलब होता है स्वीकार करना। अगला वर्ड है अकोमोडेट। अकोमोडेट, अकोमोडेट का मतलब होता है स्थान या जगह देना। अगला वर्ड है अकम्पनी। अकम्पनी, अकम्पनी का मतलब होता है साथ देना। अगला वर्ड है हमारा अकाउंट। अकाउंट, अकाउंट का मतलब होता है हिसाब करना। अगला वर्ड है हमारा अक्यूमुलेट। अक्यूमुलेट, अक्यूमुलेट का मतलब होता है जमा करना या जमा होना। अगला वर्ड है एक्यूज। एक्यूज, एक्यूज का मतलब होता है अपराधी ठहराना, अपराधी ठहराना। अगला वर्ड है हमारा अचीव। अचीव, अचीव का मतलब होता है प्राप्त करना। अगला वर्ड है हमारा एक्नॉलेज। एक्नॉलेज, एक्नॉलेज का मतलब होता है स्वीकार करना या मान लेना। अगला वर्ड है हमारा एक्वायर। एक्वायर, एक्वायर का मतलब होता है प्राप्त करना या अधिग्रहण करना। अगला वर्ड है हमारा एक्टिवेट। एक्टिवेट, एक्टिवेट का मतलब होता है सक्रिय करना या सक्रिय होना। अगला वर्ड है हमारा अडेप्ट। अडेप्ट, अडेप्ट का मतलब होता है अनुकूल बनाना। अगला वर्ड है हमारा ऐड। ऐड का मतलब होता है जोड़ना। अगला वर्ड है हमारा एड्रेस। एड्रेस का मतलब होता है संबोधित करना। अगला वर्ड है हमारा एडजस्ट। एडजस्ट, एडजस्ट का मतलब होता है संयोजित करना या अनुकूल करना। अगला वर्ड है हमारा एडमिनिस्टर। एडमिनिस्टर, इसका मतलब होता है प्रशासन करना या शासन करना। अगला वर्ड है हमारा एडमायर। एडमायर, एडमायर का मतलब होता है प्रशंसा करना। और ये हमारा अंत था वीडियो का। Thank you for watching, see you in the next video.